नमस्कार प्यारे बच्चों, अभी इस video में हम द्विघात समीकरण का पूर्ण वर्ग बनाकर हल निकालेंगे, तो इस video को पूरा देखिए। चलिए हम इसकी शुरुआत करते हैं। ये तरीका आपके अन्य questions पर भी लागू होगा। यहाँ पर बच्चों आपको पहला स्टेप करना होता है, जो एक्स स्क्वायर के साथ आ रहा है उसको पूरे में डिवाइड कर दो। कौन आ रहा है? पच्चीस, तो पच्चीस का पूरे में डिवाइड कर दो। अब देखिए यहाँ क्या आएगा, पच्चीस बटे पच्चीस आएगा, तो पच्चीस से पच्चीस कट गया, यानी केवल एक्स स्क्वायर बचा। अब ये आपका पाँच से कितनी बार कटता है, छः बार, ये पाँच से पाँच बार, ये पाँच से दो बार, ये पाँच से पाँच बार, यानी आपके पास आता है equation x square minus six x बट्टे पाँच माइनस दो बट्टे पाँच बराबर जीरो। उसके बाद जो यहाँ पर ये जो टर्म है माइनस सिक्स या केवल सिक्स बटे फाइव लो, इसका आपको टू ए बी के साथ कंपेयर करना है। किसके साथ करना है? टू ए बी के साथ कंपेयर करना है। तो देखिए सिक्स को क्या लिख सकते हैं आप, टू गुणा थ्री लिख सकते हैं, और ये बट्टे पाँच और गुणा एक्स है बराबर में टू ए बी। तो यहाँ से बच्चों जो ए है उसको तो एक्स लेना है, बी बराबर कितना आ गया आपका तीन बटे पाँच, और यहाँ पर ये दो बराबर आपका दो। ये तरीका मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि इससे आपकी गलती होने की संभावना कम हो जाएगी। अब इसका महत्व क्या, ये यहाँ पर समझ आएगा। यहाँ पे महत्व समझने से पहले एक फॉर्मूला याद करो, ए माइनस बी का जो होल स्क्वायर होता है वो होता है आपका A square minus two A B plus B square होता है। तो यहाँ पर आपके पास ये चीज़ तो पड़ी है, इसका कंपेयर कर लिया तो यहाँ ए की वैल्यू आ गई, बी की वैल्यू आ गई, ए और बी की वैल्यू यहाँ पुट कर देंगे। तो यहाँ पर ए की जगह बच्चों कितना आया एक्स, और बी की जगह कितना आया तीन बटे पाँच। और यह आपको डायरेक्ट समझ नहीं आ रहा है तो आप ऐसा करो, यहाँ जो भी आ रहा है इसको एक बटे दो से गुणा करो और इसको यहाँ लिख दो और फिर उसका स्क्वायर कर दो। सिंपल है। कैसे? सिक्स बटे फाइव है, इसको एक बटे दो से गुणा करो तो ये कितना आएगा, तीन बटे पाँच आ जाएगा ऑटोमेटिकली। या तो उस तरीके से समझ सकते हैं या इस तरीके से समझ सकते हैं, कैसे समझा लेकिन समझ आना चाहिए। माइनस दो बटे पाँच। अब देखिए इसमें ये जो है ये एक्स्ट्रा टर्म आएगी, यदि इसका हम स्क्वायर खोलेंगे तो प्लस बी स्क्वायर, तो हम क्या करते हैं यहाँ जो आपका बी है इसका स्क्वायर घटा देते हैं, जिससे कि हमारे पास जो इक्वेशन है उसका बैलेंस बना रहे, यानी वो संतुलित रहे। ओके, अब इसको हम हल करते हैं।
इसका स्क्वायर रहने देते हैं। यहाँ जो टर्म आ रही है, जो जो टर्म आ रही है उनको दूसरी ओर ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो माइनस दो बटे पाँच इस तरफ माइनस का है तो इस तरफ आएगा तो चिन्ह बदल जाएगा, प्लस का हो जाएगा। ये माइनस का, ये भी प्लस का हो गया। तीन का स्क्वायर नौ, पाँच का स्क्वायर पच्चीस। अब पाँच और पच्चीस का आपका एलसीएम आता है पच्चीस। पाँच का पच्चीस में भाग है पाँच बार, पाँच का ऊपर दो से गुणा दस बार, पच्चीस का पच्चीस में भाग है एक बार, एक का ऊपर नौ से गुणा नौ, तो ये आ गया आपका उन्नीस बट्टे पच्चीस। अब x minus हाँ थ्री बाई फाइव का होल स्क्वायर है, इसका स्क्वायर हटेगा तो आपका दूसरी ओर क्या आ जाएगा, रूट आ जाएगा, और ये साथ में क्या लेकर आएगा, प्लस माइनस लेकर आएगा। तो प्लस माइनस उन्नीस का अंडरूट उन्नीस और पच्चीस का अंडरूट कितना होता है, पाँच। अब उसके बाद आपको एक बार प्लस का चिन्ह लेना होता है, x माइनस थ्री बटे फाइव बराबर प्लस का अंडरूट उन्नीस बटे पाँच, इसको यहाँ पर ट्रांसफ़र करेंगे तो आपके पास ये माइनस का प्लस का हो जाएगा, यानी अंडरूट उन्नीस प्लस थ्री बटे फाइव। इसके नीचे भी फाइव है, इसके नीचे भी फाइव है, तो इसको हम एक साथ ऐसे डायरेक्ट लिख सकते हैं। अब नेगेटिव साइन लेने पे यहाँ पे नेगेटिव साइन लेंगे, देखिए इसको इस तरफ ट्रांसफ़र करेंगे तो ये माइनस का उन्नीस, ये आपका प्लस का हो जाएगा और बट्टे में फाइव। तो इस प्रकार से ये आ जाती है आपके पास x के दो वैल्यूज़। और इसको चाहें तो आप जो थ्री है इसको पहले लिख सकते हैं और यहाँ पर भी थ्री को पहले लिख सकते हैं। तो थ्री प्लस अंडरूट उन्नीस बट्टे फाइव, थ्री माइनस अंडरूट उन्नीस बट्टे फाइव। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ समझ आया है। बस ध्यान क्या रखना है, यहाँ पे इसका जो पूर्ण वर्ग बनाया है, यहाँ जो आपने लिया है उसका स्क्वायर करके घटाना है। किसी भी कंडीशन में हो, चाहे कोई भी कंडीशन हो, जब आपके पास ये इस फॉर्म का नहीं बन रहा हो, यानी इसमें स्क्वायर खोलने पर ये एक्स्ट्रा टर्म बन रही हो, उस कंडीशन में ये घटाना ज़रूरी है, जिससे कि हमारा जो इसका मूल इक्वेशन है उसका बैलेंस गड़बड़ाए नहीं। चैनल को सब्सक्राइब करो, video को लाइक करो, शेयर करो। धन्यवाद।